साथियों, आइए हम लोग आज से ratio and proportion का चैप्टर स्टार्ट करेंगे। आप लोग देखेंगे, इसे अच्छी तरह से आप लोग रिवाइज करते चलेंगे और देखेंगे कि हम लोग साथ ही साथ इस चैप्टर को अच्छी तरह से अध्ययन करेंगे। चलिए देखिए, बात करेंगे ratio के बारे में। तो ratio कहते हैं किसे? देखिए, ratio को हिंदी में हम लोग बोलते हैं अनुपात। अनुपात, अनुपात की यदि हम लोग सिंबल की यदि बात करेंगे तो ये अनुपात का सिंबल होता है। अब ये देखिए, ये क्या कहता है ratio. Ratio देखिए, दो सजातीय राशियों के बीच, दो सजातीय राशियों के बीच तुलनात्मक संबंध को यदि हम लोग कह सकते हैं, जैसे कि ये दो राशि है, ये दो के जी, दो के जी है, एक हम ले लेते हैं दो सौ ग्राम, दो सौ ग्राम। अब ये कहेंगे कि ये क्या ये ratio अनुपात में है, तो आप लोग कहेंगे नहीं, ये अनुपात में नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये ratio कहता है कि दो सजातीय तुलनात्मक, दो सजातीय पदों के बीच आपसी तुलनात्मक संबंध को क्या कहते हैं, तो ratio कहते हैं। चलिए देखते हैं, ये मान लेते हैं कि एक केजी में है और एक ग्राम में है, तो हम क्या करेंगे, या तो देखिए दो केजी है तो ये भी दो केजी रहना चाहिए, या तो ग्राम में है तो ये भी ग्राम में रहना चाहिए, ग्राम में रहना चाहिए। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, किसी एक को या तो ग्राम को केजी में कन्वर्ट कर लीजिए या केजी को ग्राम में कन्वर्ट कर लीजिए। तो हम लोग देखेंगे कि वन केजी बराबर एक हज़ार ग्राम के बराबर होता है, तो हम लोग दो केजी में दो हज़ार ग्राम हो जाएगा, दो हज़ार ग्राम। अब ये देखिए, ये दो सौ ग्राम है, दो सौ ग्राम है, तो अब यहाँ पर देखेंगे ये दो जीरो से दो जीरो यहाँ समाप्त हो गया, हो गया, और दो एकम दो, और ये दस बार में कटेगा। तो देखिए ये ग्राम ग्राम, तो ग्राम ग्राम जो है ये आपसी एक रिलेशन बन गया, क्योंकि ये अनुपात एक निश्चित अनुपात में हो गया। अब ये क्या कहते हैं, एक आता है समानुपात, समानुपात, इसे हम लोग इंग्लिश में Proportion बोलते हैं, Proportion बोलते हैं। ये समानुपात जो है इसका सिंबल के यदि हम लोग बात करेंगे तो ये होता है, इसे हम लोग एज भी कहते हैं, एज भी बोला जाता है। अब ये क्या कहता है कि दो, दो अनुपातों के बीच, ये अनुपात है, दो अनुपातों के बीच तुलनात्मक संबंध को क्या कहेंगे, तो आप लोग कहेंगे समानुपात। समानुपात जैसे हम लोग थ्री अनुपात फाइव एच फोर अनुपात थ्री, ये देखेंगे यहाँ पर ये आपसी संबंध को दर्शा रहा है, जहाँ की इसे हम लोग थ्री अपान में फाइव बराबर फोर अपान में थ्री भी लिख सकते हैं, इसे लिख सकते हैं। तो आप लोग अनुपात और समानुपात के बीच अंतर समझ गए। चलिए अब यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि ए अनुपात बी, ए अनुपात बी और समानुपात सी अनुपात डी के रूप में है। तो देखिए ये जो है इसे हम लोग बोलेंगे इनर का प्रोडक्ट, इनर, इनर का प्रोडक्ट, प्रोडक्ट, या हम लोग बोल सकते हैं आंतरिक, आंतरिक गुणा। अब ये जो होता है ये एक्सटर्म का प्रोडक्ट है, एक्सटर्म का प्रोडक्ट है, इसे बाहरी गुणा बोलेंगे, बाहरी गुणा। तो अब ये देखिए ये अनुपात में यदि हो तो हम लोग क्या करते हैं कि ये आपस में ये रिलेशन बनाता है। इसको हम लोग अभी लिखे हैं कि ए अनुपात बी, तो ए बटा में बी भी लिख सकते हैं क्योंकि आपस में ये अनुपात में है और ये भी आपस में अनुपात है। अब इन्हीं के बीच जो सजातीय अनुपात है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, समानुपात। तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि ए अनुपात बी है, इसे हम लोग ए बटा में बी भी लिख सकते हैं। अब इसे हम लोग इज, ये समानुपात का जो सिंबल है इसे एज भी कहते हैं या इक्वल भी बोलिए या इस टू बोलिए। तो अब यहाँ पर देखिए इक्वल हो गया और सी अनुपात सी बटा में डी हो गया, सी बटा में डी। तो इस स्थिति में इसे क्या करेंगे हम लोग कर सकते हैं। अब देखिए जब मल्टीप्लाई इसको करेंगे हम लोग, जब हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई में क्या होगा कि इनर का प्रोडक्ट में बी इंटू सी करेंगे इक्वल ए इंटू डी करेंगे, ए इंटू डी करेंगे, ए इंटू डी करेंगे। अब यहाँ पर हमने देखा कि यहाँ भी यदि हम लोग क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं, क्रॉस प्रोडक्ट, जैसे क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे तब इसी स्थिति में B C equal A D प्राप्त होना चाहिए। तो देखेंगे A D equal B C प्राप्त हो गया। तो हम लोग, आप लोग जानिए कि ऐसा यदि सवाल हो तो हम लोग इस प्रकार भी कर सकते हैं और ऐसे भी कर सकते हैं। जैसे एक क्वेश्चन लेकर।